प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने आपके कमेंट में पूछे गए सवालों के उत्तर को लेकर के, जहां आपने अपना डिटेल दिया है और सवाल पूछा है। आइए सबसे पहले बता दूं, इनका नाम है महेश चौधरी। इनके सवालों के उत्तर के साथ आज के कार्यक्रम की यात्रा शुरू करते हैं। यात्रा शुरू करने से पहले और कार्यक्रम आरंभ करने से पहले एक बात जो कि बहुत गंभीर है, आपको थोड़ी सी चर्चा उस पर करना चाहता हूँ। हम जहाँ रहते हैं, हमारे आसपास कभी कोई चीखने और चिल्लाने की आवाज़ अगर आए तो हमें ज़रूर ही उस पर ध्यान देना चाहिए और उसको खोजने का प्रयास करना चाहिए। उस रहस्यमयी आवाज़ को जो भी चिल्ला रही है, जो आवाज़ आ रही है, वो क्यों आ रही है, कहाँ से आ रही है और उसका कारण क्या है। खास करके अगर ये आवाज़ किसी औरत के चिल्लाने की हो तो हम अपने कानों पे पर्दे डालकर नहीं रख सकते। एक बात जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सत्य के पांव बहुत गंभीर होते हैं, असत्य के पांव उखड़ने वाले होते हैं, इसलिए हल्के होते हैं। आप अगर एक बार पुरजोर विरोध कर देंगे उस असत्य का, वो तुरंत उठ करके चला जाएगा। हम सिर्फ स्टेप नहीं लेते, हम सिर्फ करते नहीं हैं, नहीं तो असत्य की इतनी हिम्मत और औकात कहाँ है कि वो सत्य का सामना कर सके। हम सिर्फ आलस्य से युक्त हो जाते हैं, ये नहीं होना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। तब तक के लिए कहूंगा कि पूरे अंतिम तक देखिए और अधिकतम से अधिकतम सवालों को शामिल करने का प्रयास करूंगा मैं इस कार्यक्रम में। आइए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। महेश चौधरी के सवालों के साथ शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। सबसे पहले इनका डेट ऑफ बर्थ है 6 जनवरी 1980, इक्कीस बज के पाँच मिनट, पालनपुर, गुजरात। श्रीमान ने पूछा है, बड़ी समस्या है, कब इसका निजात मिलेगा और क्या उसका हल है। सबसे पहले बता दूं, चंद्रमा आपकी कुंडली में कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि के हैं, ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे चंद्रमा आपकी कुंडली में मजबूत होंगे और श्रेष्ठ फल करेंगे। साथ ही साथ अगर बता दूं तो कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि के होने के कारण आपकी कुंडली में चंद्रमा शुभग्रह होंगे, तो मन ठीक है। चंद्रमा आपकी कुंडली में लग्न में ही विराज रहे हैं और सिंह लग्न और सिंह ही राशि है, ये भी बहुत अच्छी बात है। लग्न में ही गुरु, राहु और चंद्रमा हैं, साथ ही साथ मंगल भी हैं। लेकिन अब वक्त पे विचार करते हैं कि अभी वक्त कैसा चल रहा है। आपकी कुंडली में अभी मंगल में शनि चल रहे हैं और ये दोनों आपकी कुंडली में द्विद्वादश के संबंध में हैं। बात जहां ग्रहों की करता हूं तो मंगल आपकी कुंडली में एक तरीके से पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र जो कि शुक्र का नक्षत्र होता है और वो बैठे हैं समराशि के वृद्ध होकर के, तो कमजोर हुए वृद्ध अवस्था में होने के कारण। षडबल में वो बली तो हो रहे हैं, लेकिन नवमांश में जब चर्चा करता हूं तो वो आपकी कुंडली में यहां बैठे हैं सप्तम भाव में, इस वजह से वो कहीं ना कहीं मारक भी हो रहे हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूं तो सिंह लग्न की कुंडली के लिए प्रबल कारक ग्रह के रूप में मंगल ही होते हैं। तो अब लोग ये कहेंगे कि कारक ग्रह है तो दशा में अच्छा फल करना चाहिए, लेकिन वो तो कर नहीं रहा है। कारण क्योंकि जन्म कुंडली के लग्न में मंगल विराज रहे हैं और जिस अंतर्दशा के ग्रह में वो जी रहे हैं, मतलब अंतर्दशा का जो ग्रह है वो उनका प्रबल शत्रु होता है। और आपकी कुंडली के लिए शन-, शनि जो हैं वो बहुत अच्छे नहीं होते हैं, ये मारक होते हैं, क्योंकि सप्तम भाव के अधिपति होते हैं ना, सप्तम और छठे भाव के अधिपति, तो ये एक तो रोग भाव के अधिपति होकर के और यहाँ पे सप्तम भाव के अधिपति, तो यानी कि मारक चली। उसके बाद अब विचार करते हैं कि क्या ये इसी तरीके से चलता रहेगा। तो इस बात पे जब गौर करते हैं और तहकीकात पे शामिल करते हैं इस बात को कि मुझे किस तरीके से करना है आगे की स्थितियों का निपटारा, तो आपकी कुंडली में बुध आ जाएंगे 2021 के पहले महीने में। गौर का, करने वाली बात है कि मंगल में बुध और आपकी कुंडली में बुध और मंगल का जो संबंध है वो नवम पंचम का है, ये बड़ा श्रेष्ठ होता है, ये संबंध लाभ का होता है। बुध आपकी कुंडली में अस्त हैं, इस वजह से श्रेष्ठ फल करने वाले हैं। अवस्था के हिसाब से अगर बात करता हूं तो वो शत्रुग्रही तो हो रहे हैं लेकिन युवा हैं, परंतु वो पंचम भाव में बैठने के कारण अच्छा फल करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं गुरु की भी दृष्टि है और आ, ये स्थितियां जो हैं गुरु, आ, बुध को मजबूत बना रही हैं। साथ ही साथ उनके साथ जो ग्रह बैठा है वो पराक्रमी ग्रह बैठा है और लग्नेश के साथ बुध बैठे हैं। ये बहुत बड़ी बात है और बहुत अच्छी बात है। 2021 के पहले महीने से अगर कुछ करना चाहते हैं श्रीमान, तो आपकी कुंडली के आधार पर सर्वाधिक अंशों के साथ उपस्थित हैं आपकी कुंडली में शुक्र, और नवमांश में अगर देखता हूं तो वहां से आपको शिव जी की पूजा कर लेनी चाहिए। शिव जी को प्रतिदिन जल अर्पित करिए और पूर्णिमा का व्रत भी अगर चाहें तो कर सकते हैं, उससे लाभ हो जाएगा। दूसरी बात बता दूं तो प्रत्येक दिन हनुमान चालीसा का पाठ भी पढ़ लेना चाहिए, प्रत्येक दिन तीन बार हनुमान। एक बात बताता हूं, सीधी सी बात है, हम युवा जो प्रायः ये भूल जाते हैं, अपने कृत्य भूल जाते हैं, अपना नियम भूल जाते हैं, कानून और सारी चीज़ें जो हमारे पूर्वजों के द्वारा दी गई हैं वो हम भूल जाते हैं, भूल बैठे हैं काल्पनिक दुनिया में खोने के कारण। ये आसान है, भूलना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस दौरान भी हमें अपने परमात्मा पे भरोसा और उसके निकट जाने का प्रयास भी करना चाहिए। आप तीन बार हनुमान चालीसा प्रत्येक दिन बिना, बिना किसी डिसकंटिन्यूटी के पढ़िए और किसी शाम में प्रत्येक दिन किसी मंदिर का दर्शन अवश्य किया करिए और शिव जी को जल अर्पित किया करिए। अगर बुध की बात करता हूं तो वो अस्त हैं, तो इस आधार पर आप मुझे एक बार मेरे व्हाट्सएप पे संपर्क करिएगा, आपको एक उपाय दूंगा जो यहां मैं नहीं बता सकता, उस उपाय को करने से आपको बड़ा लाभ होगा। अब अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। बड़ी अच्छी कुंडली है, नाम है इनका जैस्मीन। ये हैं जालंधर पंजाब से, 4 नवंबर 2002, बारह बज के पैंतीस मिनट। सवाल बड़ा अच्छा है, क्या मेरी बेटी आईएएस बन सकती है? बहुत अच्छी बात है, बहुत बताता हूँ, समझिएगा कुंडली। आपकी कुंडली जो है यहाँ पे 10 नंबर से शुरू होती है, यानी कि मकर लग्न की कुंडली। मकर लग्न के लोग बहुत अच्छे होते हैं, अच्छे तो नहीं होते हैं, पॉलिटिकल होते हैं, लेकिन अच्छे इस मामले में होते हैं कि अपने लक्ष्य को लेकर के वो निरंतर होते हैं, नियमित होते हैं, राजनीति करना जानते हैं, लक्ष्य को किसी भी तरीके से पाना चाहते हैं। अब बात करते हैं चंद्रमा। आपका मन अगर स्थिर हो जाए, तो परेशानी वाली कोई बात ही नहीं है, क्योंकि इस कुंडली में जो समस्या मुझे दिख रही है वो चंद्रमा को लेकर के है। वो कृष्ण पक्ष के अमावस्या के और सूर्य की स्थिति मुझे थोड़ी कमजोर दिख रही है। तो सूर्य और चंद्रमा अगर कुंडली में कमजोर हो जाते हैं ना, तो आपकी कुंडली थोड़ी कमजोर बनती है। समझिएगा, आपकी कुंडली में सूर्य नीच के यहां बैठे हैं, तुला राशि में बैठे हैं, हालांकि उस राशि के अधिपति उसके साथ ही बैठे हैं मालव्य योग लगा करके, लेकिन सूर्य की स्थिति और चंद्रमा की स्थिति थोड़ी अगर कमजोर हो जाए तो कुंडली थोड़ी कमजोर मानी जाती है। वस्तुतः जो आपने सवाल पूछा है उसका उत्तर हाँ है, हाँ बन सकती है। कारण क्योंकि शुक्र यहीं बैठे हैं, सूर्य यहीं दसम भाव में ही बैठे हैं। दशमस्थ सूर्य अपना फल दिए बिना जाते ही नहीं हैं, वो देते हैं। और खास करके अगर शुक्र और सूर्य की बात करता हूं तो बिल्कुल निकट ही है वो दोनों, दोनों के बीच में छह अंश का अंतर है। इस आधार पर पांच अंशों के अंतर पे सूर्य का नीचत्व भंग होगा। और बात करते हैं तो आपकी कुंडली के लिए शुक्र कारक भी होते हैं, क्योंकि यहां पे दो नंबर लिखता है और यहां पे सात नंबर। तो मकर लग्न की कुंडली व्यक्ति अपने लक्ष्य को लेकर के राजनीति करने वाला है और जीने वाला है, जीतने वाला है। अब बात करते हैं कि मेहनत कितना करता है व्यक्ति, क्योंकि आपने पूछा और मैं यूं ही जवाब नहीं दूंगा, मुझे उसके पीछे यह देखना है कि मेहनत भाव, तो मेहनत भी कर रहा है, क्योंकि मेहनत भाव में बनी किसकी राशि, गुरु की गौण राशि, और यहां के अधिपति होकर के गुरु आपकी कुंडली में दशम, सप्तम भाव में उच्च के हो रहे हैं। और नवमांश में अगर देखता हूं तो वहां पे आपकी कुंडली में गुरु जो है वो शनि की राशि में बारहवें जा रहे हैं, तो अंक थोड़े कम मिल सकते हैं या मेहनत थोड़ा करना होगा, क्योंकि नवमांश में जो सूर्य हैं वो गुरु की राशि में जा रहे हैं द्वितीय भाव में यहां पे। तो वाणी पे कठोर, वाणी का, वाणी का नियंत्रण और अपनी बुद्धिमत्ता का सही इस्तेमाल, ये तीन चीज करना होगा। कंटिन्यूटी, सूर्य को मनाइए, प्रत्येक दिन सूर्य को जल दीजिए और सूर्य के मंत्रों का जप करिए। अगर संभव हो तो आपकी कुंडली में आलस्य भी मुझे दिख रहा है, क्योंकि छठे भाव में यहाँ पे शनि बैठे हैं बुध की राशि में, तो वो थोड़े आलस्य भी देते हैं। गुरु उच्च के हैं, शुक्र आपकी कुंडली में मालव्य योग लगा करके, बुध बहुत अच्छा है, दशम भाव में बैठे हैं, चंद्रमा यहीं बैठे हैं, लेकिन कृष्ण पक्ष के अमावस्या के हैं, इस वजह से वो थोड़े परेशान करने वाले दिख रहे हैं। मंगल भाग्य भाव में बैठे हैं बुध की राशि में, और बुध आपकी कुंडली में जो बैठे हैं वो लग्न मतलब दशम भाव में ही बैठे हैं, ये carrier का भाव होता है तुला राशि के अधिपति शुक्र के साथ। नवमांश में अगर चर्चा करता हूं तो मंगल पंचम भाव में बैठे हैं, ये ठीक होता है, लेकिन वो बुध की राशि में बैठे हैं, शनि और केतु एक साथ यहां बैठे हैं, नौकरी देने वाले ग्रह निकट केंद्र में आ रहे हैं, ये ठीक है। ऊपर से अगर विचार करता हूं दशमांश में तो लग्न में ही मंगल विचार, विचरण कर रहे हैं दशमांश कुंडली में यहाँ पे, ये अच्छी बात है। चंद्रमा बुध और शुक्र तीनों पराक्रम भाव में बैठे हैं, व्यक्ति पराक्रमी तो है, इसमें कोई संशय नहीं है, क्योंकि सूर्य के अधिपति जो हैं आपकी कुंडली के दशम भाव के अधिपति दशमांश कुंडली में, दशमांश कुंडली जो कि इसी तरीके की बनती है, यहाँ पे सूर्य की राशि बनी पांच नंबर, और यहाँ के अधिपति होकर के सूर्य जाकर के जन्म कुंडली के ज्ञान भाव में बैठे हैं, योग कारक स्थितियां लगा। मतलब ये बात बनती है कि व्यक्ति की कुंडली में अगर आईएएस बनने का योग अगर पूछता हूं तो आपकी कुंडली में लग्न अच्छा है, लेकिन प्रतियोगिता करना पड़ेगा क्योंकि लग्नेश जाकर के बैठे हैं जन्म कुंडली में बुध की राशि में छठे भाव में, ये अब योग है। सूर्य थोड़े कमजोर हुए, बुध ठीक है, वो अस्त हैं हालांकि, लेकिन फिर भी वो फल करेंगे क्योंकि कुमार अवस्था में है, सूर्य से अस्त होते हैं तो सूर्य को ऐसे भी बल प्राप्त हो जाता है। अस्त ग्रहों की संख्या में आपकी कुंडली में तीन ग्रह अस्त हो रहे हैं, जहां पे एक तो सबसे पहले चंद्रमा अस्त हुए, दूसरा बुध और तीसरा शुक्र भी अस्त हो रहा है सूर्य से, अंश के आधार पर, क्योंकि वो निकट जा रहे हैं ना, इस वजह से। तो मनाना सबसे ज्यादा किसको है? अगर आईएएस या आईपीएस बनना चाहते हैं तो आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थितियां ठीक हैं, अगर वो अस्त नहीं होते तो और ज्यादा मजबूत होता। लेकिन जो सबसे ज्यादा जरूरी आपको सूर्य को मना लेना चाहिए। सूर्य को प्रत्येक दिन जल अर्पित करिए, रात्रि में ज्यादा देर तक ना सोइए, सुबह जल्दी जग करके सूर्य का स्वागत करिए। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ अगर करना चाहते हैं वो कर लीजिए, क्योंकि मुझे लगता है कि पढ़ाई के अलावा अगर व्यक्ति आधा घंटा भी भगवान और दैवत्व के गुण को विकसित करने के लिए दे देता है तो बड़ी अच्छी बात हो जाती है। आप नियम पालन करते हैं, जितना सारा करते हैं, जो करना है करिए, लेकिन सूर्य को अर्घ देना इस कुंडली के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि सूर्य का नीचत्व भंग तो हो रहा है, लेकिन वहीं पर आपकी कुंडली में दशम भाव के अधिपति अस्त हो रहे हैं, और दशम भाव के अधिपति होते हैं तो carrier में उतार चढ़ाव देने लगते हैं और फिर व्यक्ति को carrier को अनस्टेब्लिश बना देते हैं। और खास करके किसी भी कुंडली में अगर सूर्य और चंद्रमा की स्थिति थोड़ी कमजोर हो तो थोड़ी सी कुंडली को कमजोरी मिल जाती है, इस वजह से इसे मनाना होगा। आपको पूजा के तौर पर सिर्फ सूर्य की पूजा करिए और दुर्गा जी की, दुर्गा जी को शुक्रवार के शुक्रवार लाल फूल अर्पित किया करिए, थोड़ा लाभ दिख जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि आपकी कुंडली अच्छी है, शुक्र बहुत अच्छे हैं, मंगल अच्छे हैं, सूर्य भी अच्छे हैं षडबल में, लेकिन वो नवमांश में या फिर लग्न में अगर देखता हूं तो वो द्वितीय भाव में जा रहे हैं नवमांश में, जो कि बहुत अच्छा नहीं होता है। और लग्न कुंडली में भी नीच के हो रहे हैं और वो क्रमशः जो है वो दशमेश को अस्त भी कर रहे हैं, इस वजह से ये थोड़ी सी स्थिति कमजोरी की तरफ बढ़ रही है। अब अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगली कुंडली अनिर्वन आदित्य के नाम से आई है, जाह्नवी हल्दर की आईडी से। इन्होंने पूछा है एक अगस्त दो हज़ार पंद्रह बज के चालीस मिनट न्यू दिल्ली से हैं ये, कि नौकरी कब लगेगी। आपकी कुंडली आठ नंबर से शुरू होती है वृश्चिक राशि के निर्माण में, यहाँ पे ये लग्न बन रहा है। वृश्चिक राशि का बनना, लग्नेश होते हैं मंगल जाकर के नीच के हो रहे हैं भाग्य भाव में, तो लग्नेश का नीचत्व भंग हो रहा है क्योंकि चंद्रमा जो है वो केंद्र में आ रहे हैं सूर्य की राशि में। लेकिन एक बात मैं समझता हूं कि लग्नेश का नीचस्थ होना ये थोड़ा कमज़ोर तो करेगा और वो पक्का करेगा। आप भले उसके नीचत्व भंग को देखते होंगे, अपनी ज्योतिषी आप लगाते होंगे, लेकिन वो प्रभाव जरूर करता है। दूसरी बात है, आपकी कुंडली में अभी जो वक्त चल रहा है वो शुक्र की mahadasha में शनि चल रहे हैं अंतर में। अब समझिएगा, आपकी कुंडली में शुक्र जो बैठे हैं वो कहाँ बैठे हैं? यहीं पे। यहाँ पे क्रमशः चार ग्रह बैठे हैं, शुक्र, सूर्य, मंगल और राहु। तो शुक्र के mahadasha चली और वो शुक्र आपकी कुंडली के सप्तम भाव के अधिपति जो कि मारक भाव होता है। ये रोजगार को न देने वाला, रोजगार छीनने वाला और परिस्थितियों में विकलता पैदा करने के लिए जाना जाता है ये सप्तम भाव। और यहाँ पे बैठे कौन है? अब विचार करिए कि उस भाव में कौन बैठे हैं, तो गुरु बैठे हैं और साथ में शनि बैठे हैं। गुरु शुक्र की राशि में बैठ जाए तो प्रताड़ित हो जाते हैं, थोड़े चिंत, जो वो ग्रह है गुरु, वो थोड़ा अपने फल को न देने वाला होता है। और शनि जो कि सप्तम भाव में बैठे तो हैं लेकिन मारक हो जाते हैं और कमजोर हो जाते हैं, क्योंकि आपकी कुंडली के लिए एक तरीके से वो कारक नहीं होते हैं, द्वितीय और तृतीय और चतुर्थ भाव के अधिपति बनते हैं वृश्चिक लग्न की कुंडली के लिए, लेकिन वो चतुर्थ भाव के अधिपति और मूल त्रिकोण राशि में होने के बाद भी आपकी कुंडली के लिए शनि मारक होते हैं, और मारक नहीं कमजोर होते हैं, अकारक होते हैं। वो इन दोनों भावों के अधिपति होकर के बैठे यहाँ, यह सप्तम भाव मारक हुआ। और अब विचार करिए कि mahadasha किसकी चल रही है, तो सप्तम भाव के अधिपति की mahadasha और शनि आपकी कुंडली में अंतर में चल रहे हैं, यानी कि मारक में मारक हो गया, तो ये प्रबल मारक वाली स्थिति बन जाती है। अब विचार करिए कि लग्नेश नीच के हुए तो ये थोड़े परेशान करने वाले, हाँ, लेकिन स्थिति बदलने वाली है 2021 के पांचवें महीने में, क्योंकि शनि में शुक्र में फिर बुध आ जाएंगे। इन दोनों का संबंध तृतीय एकादशवें का है। शुक्र यहां बैठे हैं और बुध आपकी कुंडली में यहां बैठे हैं। हालांकि वो शुक्र जो आपकी कुंडली में यहां दिख रहे हैं वो यहां का फल कर रहे हैं, केंद्र का क्रमशः। तो इस आधार पर वो कहीं ना कहीं द्विद्वादश के संबंध में फिर भी मैं समझता हूं कि बुध जो है आपकी कुंडली में विपरीत राजयोग बना रहे हैं और आपकी कुंडली में मंगल अस्त भी हैं। इस वजह से व्यक्तित्व निखार करके सामने नहीं आता है, निखर करके तकलीफ देता है, परेशानी देने वाला और कभी-कभी रोजगार और भाग्य में असहयोग की स्थिति को पैदा करता है। इससे से बचने के लिए आपको प्रत्येक दिन सबसे पहले तो हनुमान अष्टक का पाठ करना चाहिए। दूसरी बात है कि बुध आपकी कुंडली में वर्गोत्तम है। यहां वो लग्न कुंडली में छठे भाव में बैठे हैं, अष्टम भाव में बैठे हैं, अष्टम भाव के अधिपति होकर के विपरीत राजयोग लगा रहे हैं। नवमांश कुंडली में वो आ रहे हैं यहां पे पंचम भाव में, तो यहां से ज्यादा बेहतर उनकी स्थिति यहां हुई, क्योंकि नवमांश में अगर देखता हूं तो राशि से तो वर्गोत्तम हुए, लेकिन भाव जो है वो ये कमजोर भाव है, अष्टम भाव, लेकिन स्थिति नवमांश में जब आती है तो वो पंचम में आ रहे हैं। इस वजह से व्यक्ति की कुंडली में बुध अच्छा फल करने वाले हैं। स्थिति के आधार पर भी बुध आपकी कुंडली में ठीक है। वो एक तरीके से अगर समझता हूं तो गुरु के साथ उनका जो संबंध है वो तृतीय एकादशवें का है, और शुक्र और बुध अच्छा फल करेंगे आपकी कुंडली में। आने वाली स्थितियां 2021 के पांचवें महीने में मुझे लगता है कि रोजगार से संबंधित चीजें हो जानी चाहिए, क्योंकि वास्तव में हालांकि बड़ा मुश्किल होगा कहना कि ये भी सफलता और लाभ दे ही दे, कारण क्योंकि अभी सप्तम भाव के अधिपति की mahadasha चल रही है और सप्तम भाव के अधिपति की mahadasha में रोजगार तो मिल जाता है, इसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन ये ग्रह जो है वो अष्टम में बैठा है, इस वजह से वो उसके मर्जी के ऊपर निर्भर करता है कि वो क्या देगा। तो इंतजार तो थोड़ा सा करना होगा, क्योंकि वृश्चिक लग्न की कुंडली के लिए मैं समझता हूं कि ये लाभेश भी होते हैं बुध। अब हमारा पूरा ध्यान इस बात पे जाना चाहिए कि प्रत्यंतर और अंतर के ग्रह कैसे हैं कुंडली में। तो लाभेश होकर के अष्टम भाव में बैठे, ये थोड़ा कमजोर होता है इंडिपेंडेंटली।
तो इस वजह से मुझे लगता है कि आपके कार्य में बाधाएं भी आ रही हैं और काम बनते बनते बिगड़ता भी है और हर काम लेट लतीफ़ी का शिकार भी होता है, <clears throat> आलस्य भी होता है, मन भी नहीं लगता है और अपने ऊपर कई बार प्रश्न चिन्ह भी लगता है कि मैं कर पाऊंगा क्या, क्योंकि सूर्य के साथ राहु बैठे हैं और सूर्य जो बैठे हैं वो अग्नि तत्व के ग्रह होकर के जल तत्व के राशि में बैठे हैं, इस वजह से वो, वो भी प्रभावित हो रहे हैं तत्वतः। और साथ ही साथ उसके पीछे जो है एक बुध बैठे हैं और एक तरफ चंद्रमा, तो ये भाव तो अच्छा हो रहा है क्योंकि शुभ कर्तरी योग लग रहा है और आपकी कुंडली में चंद्रमा जो है वो शुक्ल पक्ष के द्वितीय तिथि के, द्वितीय तिथि, द्वितीय तिथि के हैं, इस आधार पर वो थोड़े से पापक भी बन रहे हैं। लेकिन नैसर्गिक रूप से अगर विचार करता हूं तो आपकी कुंडली में जो चंद्रमा बनते हैं वो भाग्य भाव के अधिपति बनते हैं, इस वजह से वो अच्छा फल करेंगे। तो स्थिति गणेश जी की पूजा और हनुमान अष्टक का पाठ, ये दो काम करिए रेगुलर, अगर भरोसा हो तो, अन्यथा तो कोई बात ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं अगली कुंडली की तरफ। अगली कुंडली दीप शिखा वर्मा जी की है। इन्होंने पूछा है 27 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे, चौदह बज के बीस मिनट, मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश। ध्यान से समझिएगा, आपकी कुंडली जो डिटेल है उसके आधार पर कर्क लग्न की बनती है, ये श्रेष्ठ लग्नों में से एक। और बहुत उत्तम बात आपके जीवन में सफलता के लिए बता दूं कि कर्क लग्न और कर्क ही राशि भी है। भावना से युक्त हैं आप, इमोशन पे कंट्रोल जरूरी है। और कई बार व्यक्ति खुले नेत्रों से स्वप्न देखने वाला हो जाता है, थोड़ा आलसी होते हैं कर्क लग्न के लोग, ये मत लाइएगा। दूसरी बात है, आपकी कुंडली में चंद्रमा जो है वो बहुत अच्छी स्थिति में है क्योंकि लग्न में ही वो सबसे पहले तो अपनी राशि के विराज रहे हैं, पक्ष बल से भी वो ठीक हो रहे हैं। अब उसके बाद बात करते हैं, आपने पूछा है आईएएस ऑफिसर वगैरह के बारे में। कर्क लग्न है, ये बहुत अच्छी बात है। लग्न में चंद्रमा है, ये भी बहुत अच्छी बात है। राहु लग्न में है, ये श्रेष्ठ होगा क्योंकि सम राशि के बाल अवस्था के बैठे हैं, आपको बहुमुखी प्रतिभा के वो धनी भी बनाते हैं। अब विचार करते हैं कि योग, तो चतुर्थ भाव में मंगल बैठे हैं और यहां से बैठ करके वो जन्म कुंडली के दशम स्थान को देख रहे हैं। यहां पे राशि उनके खुद की बन रही है, इस वजह से मंगल आपके साथ हैं, मतलब मंगल ग्रह की स्थिति आपके अनुकूल है। शत्रुग्रही हैं हालांकि यहां पे अगर 4 5 6 7 तो शुक्र की राशि में बैठे हैं और वो शुक्र आपकी कुंडली में अगर देखता हूं तो शुक्र और मंगल ये दोनों का परिवर्तन बनना, यानी कि यहां पे जब मंगल बैठे तो 7 नंबर की राशि में बैठे और यहां पे शुक्र बैठे हैं बुध के साथ, तो, शनि के साथ, तो शुक्र और शनि एक दूसरे को युति में ला रहे हैं यहां पे इस कुंडली में, और शुक्र और मंगल का परिवर्तन राजयोग भी बन रहा है। और भाव देखिए कि ये चतुर्थ और दशम भाव है, इस भाव में अगर ग्रह का परिवर्तन हो तो कहना ही क्या है, ये अच्छा होता है। थोड़ी सी कमजोरी यहां पे क्यों हो रही है और विलंब क्यों हो रहा है, क्योंकि शनि और मंगल के दृष्टि का संबंध बन रहा है।
ये एक निगेटिव होगा। हालांकि शनि आपकी कुंडली में यहाँ बै-, जहां बैठे हैं वो एक तरीके से नीच के होकर के बैठे हैं, लेकिन उस राशि का अधिपति जो मंगल है वो केंद्र में आ रहा है। इस वजह से एक ठीक ये अच्छी बात है कि क्रम से कम से कम उस राशि का अधिपति केंद्र में है तो नीचत्व भंग भी हो रहा है। अब बात करते हैं भाग्य भाव पे या फिर पंचम भाव पे। तो एजुकेशन भाव पे अगर चर्चा करता हूं तो यहाँ आपकी कुंडली में कर्क लग्न की कुंडली में मंगल कारक होते हैं और प्रबल कारक होते हैं, तो यहाँ के अधिपति होकर के मंगल केंद्र में आ रहे हैं, त्रिकोण राजयोग बना रहे हैं और यहाँ से बैठ करके वो अपने दिग्बलत्व के भाव को देख रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पे गुरु बैठे हैं अपनी राशि के और स्थिति देखिए कि वो सूर्य के साथ बैठे हैं, परंतु थोड़ी सी मुसीबत है कि वो सूर्य से अस्त हो रहे हैं। तो गुरु यानी कि ज्ञान और गुरु मतलब मेहनत का फल, आपके अंक वो थोड़े कम मिल रहे हैं। इस वजह से नवमांश में जब आकर के देखता हूं तो वहां भी गुरु जो हैं वो बारहवें जा रहे हैं, तो यहां पे थोड़े कमजोर हुए थे, वो अस्त हुए थे और यहां पे वो बारहवें जा रहे हैं। तो कमजोरी कहां दिखी? गुरु ग्रह के रूप में थोड़े कमजोरी से उभर रहे हैं। अब आईएएस और आईपीएस के लिए सूर्य को देखा जाता है। आपकी कुंडली के लिए सूर्य जो बनते हैं वो जन्म कुंडली के धन भाव के अधिपति, धन भाव के अधिपति होकर के भाग्य भाव में गुरु जैसे शुभ ग्रह के साथ बैठे हैं और अपने प्रभाव से उसको अस्त भी कर रहे हैं। लेकिन भाग्य भाव में बैठे सूर्य व्यक्ति को अच्छा फल और श्रेष्ठ फलों के दाता बन जाते हैं। धन भाव के अधिपति का भाग्य भाव में जाना व्यक्ति को भाग्यशाली बनाता है और साथ ही साथ जो युति है वो उसके मित्र के साथ है। इस आधार पर अगर बात करता हूं तो आपकी कुंडली में अब mahadasha किसकी चल रही है? तो mahadasha चल रही है शुक्र में, शुक्र की, शुक्र में शुक्र की ही mahadasha चल रही है। तो ये थोड़ा परेशान करेगा क्योंकि वास्तव में शुक्र जो है आपकी कुंडली के लिए सुखेश होते हैं और एक पापी भाव के अधिपति, लाभ भाव के अधिपति, इन दोनों भावों के अधिपति होकर के केंद्र में आ रहे हैं। हालांकि लाभेश का केंद्र में आना अच्छा माना जाता है और साथ ही साथ आपकी कुंडली में सुख भाव के अधिपति भी सुख भाव को देख रहे हैं, तो ये तो बात है, लेकिन किसी भी ग्रह के mahadasha में उसी ग्रह का अंतर अच्छा नहीं होता है, इस वजह से वो थोड़ा परेशान कर रहे हैं। और 2023 के पांचवें महीने तक इनकी स्थिति रहेगी। देवी दुर्गा जी के, दुर्गा सप्तशती के अगर हो सके तो अष्टोत्तर नाम का दर्शन किया करिए या फिर उसका रेगुलर दुर्गा अष्टोत्तर जो नाम है उसका पाठ किया करिए। अगर कुछ न बने तो एक बात, गो माता का प्रतिदिन दर्शन किया करिए, उनको गुड़ खिलाया करिए, इससे बेहतर आपकी कुंडली के लिए कोई उपाय नहीं है। साथ ही साथ अगर बन पड़े तो आपकी कुंडली में राशि कर्क की है और सर्वाधिक अंशों के साथ आपकी कुंडली में उपस्थित हैं बुध, बुध उपस्थित हैं और वो बुध आपकी कुंडली में, तो शिव जी को थोड़ा सा जल अर्पित किया करिए चीनी डाल करके, दूध में पीसी हुई शर्करा ये मिला करके शिव जी को जल अर्पित किया करिए, दूध अर्पित किया करिए सोमवार के सोमवार।
इससे लाभ जरूर हो जाता है। बाकी अभी तो इंतजार आपको करना होगा, क्योंकि शुक्र में शुक्र है और शुक्र आपकी कुंडली में एक तरीके से देख रहा हूं तो वो मंगल की राशि में बैठे हैं, इस वजह से वो थोड़े से उससे प्रभावित हो रहे हैं। अब आगे अगली कुंडली की तरफ बढ़ते हैं। अगली कुंडली प्रिंस द्विवेदी जी की है, सिलचर आसाम से 8 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे रात्रि के 11 बजे। श्रीमान ने पूछा है नौकरी होगी या होगी भी कि नहीं। अब सबसे पहले आप अपने मन स्थिति को समझिए। मन की स्थिति कृष्ण पक्ष के त्रयोदशी के चंद्रमा ये पापक बनते हैं, इस वजह से मन परेशान है। और दूसरा, आप सबसे पहले तो लोग क्या कह रहे हैं ये सुनना बंद कर दीजिए, अपने मन को सुनिए और स्थिर होइए। पहले अपने आप को निग्रहित करिए, मन को निग्रहित करने का काम करना चाहिए। इसमें आपको शिव जी की पूजा और सूर्य को जल, ये दो काम आरंभ कर देना चाहिए। अब बात करते हैं आपके नौकरी के बारे में। तो सबसे पहले लग्न को विचार करते हैं। तो लग्न के अधिपति बने चंद्रमा, कर्क लग्न की कुंडली बनी, यहाँ के अधिपति होकर के जाकर के बैठे हैं राहु के साथ और शुक्र के साथ। ये तीनों ग्रह एक साथ, राहु, शुक्र और चंद्रमा। ये पराक्रम में चंद्रमा गए तो व्यक्ति के दिमाग में मेहनत तो भर रहे हैं, व्यक्ति मेहनत करना चाहता है, लेकिन चंद्रमा कारण समझिएगा कि क्यों परेशान है। निवारण बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है जितना उसके कारण को अगर व्यक्ति जान जाए तो। आपकी कुंडली में समस्या का मूल जो है वो क्या है? तो सबसे पहले तो चंद्रमा जो बैठे वो लग्न के अधिपति किसके साथ बैठे हैं? राहु के साथ, तो परेशान। और शुक्र के साथ बैठे हैं जो कि खुद पापी घर होता है, और वो लाभेश जो कि जन्म कुंडली के पराक्रम में वो ये इशारा कर रहे हैं कि व्यक्ति को मेहनत ही करना होगा तभी लाभ मिलेगा। लग्नेश राहु के साथ अगर बैठ जाए तो वो ग्रहण में चला गया और ऊपर से वो पापक भी ठहरा, इस वजह से काम को परेशान कर रहा है और व्यक्तित्व को निखरने या निखार में सहयोगी नहीं सिद्ध हो रहा है। मेहनत कराने के बाद भी या कितना भी मेहनत करिए वो पराक्रम के फल को नहीं दे रहा है। मन परेशान, चिंतित, व्यथित और कुछ न कुछ निरंतर दिमाग में नए नए लक्ष्यों का निर्धारण चंद्रमा कराते रहते हैं। ये बात चंद्रमा की कमजोरी की सबसे प्रमुखतया होती है। उसके बाद अब विचार करिए तो जन्म कुंडली के भाग्य पे आते हैं कि भाग्य का सहयोग क्यों नहीं मिल रहा है। क्योंकि अगर व्यक्ति कर्म कर रहा है तो उसके कर्मों में उतनी शक्ति होनी चाहिए कि उसके पिछले कर्मों को वो इकट्ठा करके इस जन्म में वो दे सके, या फिर आपके इसी जन्म के पूर्व के कर्म जो आपने पिछले पहले किया हुआ है उसको वो इकट्ठा करने की क्षमता विकसित कर सके। तो विचार करिए, आपकी कुंडली में यहाँ पे शनि बैठे हैं केतु के साथ, ये खराब होता है और ये कमजोर होता है। अब शनि हैं कहाँ कहाँ के, तो वो सप्तम और अष्टम भाव के अधिपति हैं। तो भाग्य के अधिपति आपकी कुंडली में गुरु बने और वो गुरु कहाँ बैठे हैं आपकी कुंडली में? प्रतियोगिता भाव में। हालांकि बैठे वो अपनी राशि में हैं, लेकिन फिर भी भाग्य के अधिपति का प्रतियोगिता में जाना परेशान करता है। ऊपर से यहाँ पे अष्टम भाव के अधिपति का भाग्य में जाना ये परेशान करने का कारण बन जाता है। कारण क्योंकि वो भाग्य भाव किससे प्रभावित हो रहा है? सबसे पहले तो राहु का प्रभाव, राहु केतु का प्रभाव, ऊपर से अष्टम भाव के अधिपति जहां जाएंगे वहां पे उस भाव को परेशान करेंगे, और शनि की तीसरी दृष्टि 1 2 3 वो लाभ को परेशान कर रही है, लाभ देने और लाभ में मंदी लाने का काम कर रही है। तीसरी के बाद सातवीं दृष्टि यहां पड़ रही है तो धन के स्थिति को उजागर नहीं होने दे रही है, क्योंकि वास्तव में जब यहां पे देखता हूं तो यहां पे राशि किसकी बनेगी, 4, तो यहां 5, और ऊपर से यहां बैठे हैं मंगल। समझिएगा स्थितियां क्यों कठिन और कठिनाई की तरफ ज्यादा बढ़ रही हैं। एक एक करके लग्नेश बैठे राहु के साथ और ऊपर से वो लाभेश के साथ बैठे हैं, तो लाभ ये इशारा कर रहा है कि पराक्रम करो। अब उसके बाद विचार करते हैं तो राहु मेहनती तो बनाता है, स्वराशि का बैठा है क्योंकि यहाँ पे वो एक तरीके से बुध की राशि में बैठेंगे, और अवस्था के हिसाब से देखता हूं तो वो 13 अंश के हैं, इस आधार पे वो युवा भी हैं, तो अपने फल को वो ज्यादा देने वाले बन रहे हैं, तो यहाँ पे दोनों को वो कमजोर कर दे रहे हैं। दूसरी बात है अष्टम भाव के अधिपति का भाग्य भाव में जाना और राहु केतु का प्रभाव लग्न पे पड़ना, तो शनि और राहु का दृष्टि संबंध बना जन्म कुंडली के भाग्य भाव से और पराक्रम से, तो आलस्य भी दे देता है। अब विचार करिए कि भाग्य भाव के अधिपति कहाँ गए, तो भाग्य के अधिपति बनते हैं गुरु, वह जाकर के प्रतियोगिता भाव में जा रहे हैं, यानी कि मेहनत करना है। यहाँ भी लाभ का संबंध जो बना वो मेहनत का, यहाँ भी भाग्य का संबंध जो बना वो मेहनत का बन रहा है। व्यक्ति के जीवन में असफलता बार बार आएंगी, व्यक्ति आपको हो सकता है कि लोग प्रतियोगिता आपसे ज्यादा करें, आपको लोग कंपटीशन ज्यादा आपसे करते हो, ये स्थितियां भी बनती है। मन खुद परेशान है, बेचैन है, व्यथित है, खुद से लड़ रहा है, इस चीज से बाहर आना होगा। अब उसके बाद दृष्टि की बात करी तो यहाँ पे अष्टमेश की दृष्टि पड़ी, यहाँ सबसे पहले तो वो भाग्य को कमजोर किए, तीसरी दृष्टि लाभ को प्रभावित किए, सातवें धन को, और उसके बाद 8 9 10 पंचम भाव को, तो शिक्षा का भी लाभ नहीं मिलने दे रहे हैं। तो ये स्थितियां, और दोनों जो दृष्टि पड़ रही है क्रमशः इन दोनों भाव, तो यहाँ पे मंगल बैठे और यहाँ पे मंगल की राशि बनी, तो जहां जहां ये अष्टमेश दृष्टि डाल रहे हैं उन उन भावों को वो कमजोर कर रहे हैं। करना क्या चाहिए, अभी आपकी कुंडली में वैसे भी राहु की mahadasha चल रही है तो ये थोड़ा परेशान करेगा, और ऊपर से अगर विचार करता हूं तो राहु में चंद्रमा चल रहे हैं, हालांकि लग्नेश हैं वो, लेकिन फिर भी अगर बात करता हूं तो आपकी कुंडली में वो कुमार अवस्था के बैठे हैं और उस पर शनि की दृष्टि है और राहु के साथ, तो राहु के साथ चंद्रमा का जाना ग्रहण दोष और शनि का जाना तो विष दोष, इस वजह से भी परेशान, चंद्रमा जो है उसको फल नहीं दे पा रहे हैं। तब मुझे मनाना होगा गणेश जी को। विपत्तियां जब सर से बाहर जाने लगे तो एकमात्र गणेश जी के मंत्रों का जप, ओम गंगणपतये नमः, इसका अत्यधिक मात्रा में जप करिए, लगातार 108 दिन तक करके देखिए, तुरंत लाभ हो जाएगा। स्थितियां बदलेंगी, राहु में मंगल आएंगे, मंगल आपकी कुंडली के लिए पंचमेश होते हैं, हालांकि वहां पे शनि की दृष्टि है और अपने भाव से वो चौथे दसवें के संबंध में है, तो थोड़ा कमजोर तो रहेगा, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं कि इससे थोड़ी सी स्थितियां बदलेंगी। मेहनत करना ज़्यादा जरूरी है। आप आलसी भी होंगे क्योंकि कर्क लग्न के हैं और वैसे भी आप जवान हैं, अभी जवान लोगों में आलस्य मुझे ज़्यादा दिखता है और मैं जवान लोगों से थोड़ा इस बात से थोड़ा खफा रहता हूँ कि वो आलस्य से युक्त रहते हैं, उनका जीवन अस्त व्यस्त रहता है। इस चीज़ को थोड़ा सा मनाना होगा। मुझे नहीं लगता है कि आप मेहनती बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि कर्क लग्न का होना, ऊपर से राहु के साथ चंद्रमा का जाना, मेहनत करिए वो ज़्यादा बनता है। अब अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगली कुंडली त्रिलोकीनाथ गुप्ता जी की है, बड़ा सुंदर नाम है। 3 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी सुबह आठ बज के तिरालीस मिनट, चेन्नई, तमिलनाडु।
श्रीमान ने पूछा है, अप डाउन चल रहा है जीवन में, कब इससे निजात मिलेगी? आपकी कुंडली को समझिए। शुक्ल पक्ष के तृतीय तिथि के चंद्रमा, मन परेशान, क्योंकि वास्तव में ये पापक बना। हम इतना सूक्ष्म कभी vishleshan करते ही नहीं हैं और ना अपने जीवन को देखते हैं कि चंद्रमा की स्थिति को समझ सकें। वास्तव में वो अपना प्रभाव दिए जाता है, दिए जाता है और हम जिए जाते हैं। तो शुक्ल पक्ष के तृतीय तिथि के चंद्रमा कमजोर होते हैं और वास्तव में वो फल पचास फीसदी से भी कम का करते हैं। वो पापक बने। और अब विचार करिए कि कुंडली में स्थिति क्या है। तो तुला लग्न की कुंडली बनी और लग्न में ही चंद्रमा बैठे हैं। लग्न में चंद्रमा तुला राशि की कुंडली में तुला लग्न का बनना और तुला राशि, तो ये तो ठीक है। हालाँकि लग्न और राशि का जब भेद आपको पता चलेगा तो पता चलेगा कि क्या स्थिति है, हालाँकि उसका प्रभाव अभी नहीं, लेकिन ये चंद्रमा बढ़ कहाँ रहे हैं, इनके अगले ही भाव में इनके नीच की राशि बन रही है, नीचाभिलाषी है चंद्रमा। इस वजह से वो धन के आगमन को लेकर के तुष्टि और पुष्टि नहीं होने देते हैं। धन आगमन को लेकर के व्यक्ति के जीवन में परेशानियाँ देते हैं, क्योंकि वास्तव में यहाँ धन भाव के अधिपति अगर करता हूँ तो धन भाव के अधिपति कहाँ बैठे, व्यय में बैठे। तो व्यक्ति अति व्यय या अति हास की स्थिति में होता है। व्यक्ति के पास पैसे आएँगे तो तुरंत खत्म हो जाते हैं, पैसे आते हैं एस्टिमेटेड वे में और तुरंत खत्म हो जाते हैं। महीने का एंड जो है वो काफ़ी कड़की में बीतता है, कभी-कभी लोग तो मतलब कर्ज वाली स्थिति भी हो जाती है। दूसरी बात है कि यहाँ पे वृश्चिक राशि का बनना, यहाँ के अधिपति जाकर के मंगल बुध की राशि में बैठे हैं, तो व्यक्ति अपनी वाणी और बुद्धि को सही तरीके से अगर इस्तेमाल कर ले तो निश्चित रूप से उसका धन बच जाएगा और धन मिल जाएगा, लाभ भी हो जाएगा। दक्षिणायन में आपका जन्म है, इस वजह से काम आपका लेट लतीफी का शिकार होता है और वो होगा। विचार करते हैं आपकी कुंडली में गुरु पे, क्योंकि वो सुख के कारक होते हैं। सुख क्यों नहीं मिल रहा है, तो वो अति शत्रु की राशि में बैठे हैं भाग्य भाव में। भाग्य भाव में बैठे गुरु अगर अति शत्रु की राशि में बैठ जाएँ तो भाग्य के सहयोग को वो थोड़ा कम कर देते हैं। हालाँकि वो वहाँ पे कारक होते हैं लेकिन अकेले बैठे हैं, इस वजह से वहाँ से वो कमजोर फल देने वाले बन रहे हैं। सुख भाव पे चर्चा करता हूँ तो सुख और पंचम, मतलब चतुर्थ और पंचम भाव के अधिपति शनि आपकी कुंडली में कहाँ जाकर के बैठे हैं, त्रिक भाव में, यानी कि तीसरे भाव में, और वो बुध की राशि में बैठे हैं। हालाँकि गुरु, गुरु की राशि में बैठे हैं लेकिन गुरु उनको देख रहे हैं, तो पंचमेश के ऊपर एक तरीके से अगर मैं समझता हूं तो आपकी कुंडली में रोगेश के, रोगेश की दृष्टि का पड़ना, पंचम भाव के अधिपति जो कि शनि बनते हैं, उनकी मूल त्रिकोण राशि यहाँ बनेगी। कर्क लग्न की कुंडली में शनि कारक होते हैं, यहाँ के अधिपति होकर के बैठे जन्म कुंडली के तीसरे भाव में, गुरु जो कि आपकी कुंडली के लिए रोगेश होते हैं, रोगेश की दृष्टि पड़ जा रही है, इस वजह से एजुकेशन को भी वो कहीं ना कहीं रोग में रखने वाले, एजुकेशन ड्रॉप करने वाले, माध्यमिक शिक्षा का लाभ कई बार कम मिलता है, व्यक्ति पढ़ाई कुछ और करता है, नौकरी कहीं और करता है, ये स्थितियाँ बनती हैं। ऊपर <coughs> से चर्चा करूँ तो लग्न में चंद्रमा है तो व्यक्ति के व्यक्तित्व को कई बार कमजोर कर देते हैं और मन की परेशानी के कारण बनते हैं। उपाय क्या करना चाहिए? या अभी स्थिति अगर देखता हूं तो स्थिति में भी अभी शनि में राहु चल रहे हैं, तो अप और डाउन जो चल रहा है वो क्या ऐसे ही चल रहा है? श्रीमान यहाँ शनि और राहु का चक्कर है और आप पड़ गए हैं किसी ज्योतिषी के चक्कर में तो वो तो आपको ग्रह बताएगा ही। तो शनि और राहु के चक्कर में और ये स्थितियां जो हैं 2020 के आठवें महीने में ठीक हो जाएंगी। गणेश जी को मनाइए। मैं समझता हूं कि शनि राहु का जब फेर पड़ जाए तो एकमात्र विधाता हैं गणेश जी ही मना सकते हैं और रोक सकते हैं। उस, वही जो है इस रोग के मर्ज हैं और उनके ही दवाई के अशार, आ, का असर हो सकता है व्यक्ति के ऊपर। तो गणेश जी के मंत्रों का जप करिए। गणेश जी को हरी दुर्वा प्रत्येक दिन 11 या 21 शाम के शाम चढ़ाया करिए। इससे आपके सुख में वृद्धि होगी और निरंतरता से आपका काम बनता जाएगा। दो तीन बातें और बता देता हूं। हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करिए, क्योंकि आप तुला राशि के हैं और तुला लग्न के। ऐसी स्थिति में आपको हनुमान चालीसा का पाठ नियमित रूप से प्रत्येक दिन 3 बार आरंभ, सुबह दोपहर शाम नहीं, सुबह में ही एक ही बार हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं अगली कुंडली की तरफ। अगली कुंडली मीनू पाठक जी की है। 14 दिसंबर 1990 सुबह चार बज के पाँच मिनट, फिरोजाबाद, यूपी। इन्होंने पूछा है, अब सवाल देखिए, इन्होंने पूछा है कि मेरी शिक्षा उस स्तर की नहीं है कि मैं शिक्षक बन सकती हूँ, लेकिन क्या मैं जो अभी काम कर रही हूँ उसमें सफल हो जाऊँगा? अब बताइए मैं इनको क्या जवाब दूं कि ये कौन सा काम कर रही हैं। मुझे पहले ये तो पता चलना चाहिए। आपने कुंडली के लिए मुझे परेशान किया था, इस वजह से आपकी कुंडली ले रहा हूं। तुला लग्न की कुंडली बनती है, राशि भी तुला की ही है। अब समझिएगा कि यहाँ पे चंद्रमा आपकी कुंडली में कृष्ण पक्ष के त्रयोदशी के हुए, तो सबसे पहले तो वो कमजोर हो गए, और दूसरी बात है कि उनके आगे ही वो नीचाभिलाषी भी हो। हालांकि फिर भी इस बात पे अगर हम गौर ना करें तो तुला लग्न और तुला ही राशि, ये ठीक है। व्यक्ति के जीवन का विकास तीव्रता से होता है। आपको लिख देना चाहिए था कि मैं क्या कर रही हूं अभी। काम जो कर रहे हैं वो जब तक आप लिखेंगे नहीं तब तक मैं उसकी पुष्टि कैसे करूंगा कि आप सही कर रहे हैं, कुंडली उसको सपोर्ट कर रही है, नहीं कर रही है, कुंडली क्या कहती है, आप क्या कर रहे हैं, इसमें मुझे पता तो चलना चाहिए ना। जैसे आप मुझे अगर फ़ोन पे पूछेंगे तो मैं बोल दूंगा कि आप अभी क्या कर रहे हैं, ताकि वो उस कुंडली के लिए क्या वो क्षेत्र बेहतर है। तो अगर जब तक आप ये लिखेंगे, आपने सिर्फ ये लिखा है कि मैं जो काम कर रही हूँ, तो कौन सा काम कर रहे हैं भाई। अब आगे बढ़ता हूं तो इस कुंडली पे बता देता हूं, तो सवाल तो आपने सही से पूछा नहीं है। दूसरी बात है कि शनि में गुरु चल रहे हैं और गुरु आपकी कुंडली के रोगेश होते हैं, छठे भाव के अधिपति। छठे भाव के अधिपति होकर के उच्च के बैठे हैं लेकिन केतु के साथ हैं, और ऊपर से शनि और राहु की दृष्टि उन पे पड़ रही है, तो इस वजह से वो परेशान हो रहे हैं। रोगेश को और ज़्यादा रोग पैदा करने की स्थिति बढ़ जा रही है और वो फिर शनि और राहु से कमज़ोर भी हो रहे हैं। और ऊपर से अगर बात करता हूं तो शनि आपकी कुंडली में स्वराशि के बैठे हैं लेकिन वो मृतप्राय हैं, तो वो भी बहुत अच्छे नहीं हैं। तो mahadasha का ग्रह तो परेशान हुआ ही, अंतरदशा में जो ग्रह है वो गलत और बुरे प्रभावों में आ रहा है, क्योंकि केतु के साथ उनकी स्थिति का बनना, शनि राहु का देखना, तो ये स्थितियां थोड़ी कमजोर कर रही हैं। आपको सबसे पहले बता दूं, आपकी कुंडली के आधार पर मंगल अष्टम भाव में बैठे हैं, ये थोड़ा कमजोर होता है। नवमांश पे चर्चा करता हूं तो शुक्र और गुरु दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं। नवमांश में शुक्र यहां और गुरु यहां बैठे हैं और केतु और बुध बुद्धि को कमजोर करने का काम कर रहे हैं, छठे भाव में उसको रोग पैदा कर रहे हैं। तो व्यक्ति सबसे पहले तो निर्णय नहीं ले पाता है मुझे करना क्या चाहिए। और दूसरी बात है कि मंगल जो कि पराक्रम के कारक होते हैं वो शत्रु के साथ स्थिति में नवमांश में यहां बैठे हैं, तो व्यक्ति कई बार मेहनत भी नहीं करता है और ऐसे ही उसका जीवन व्यतीत होते जाता है। इस चीज को मना करना होगा। और सबसे पहले बता दूं तो भाग्य भाव के अधिपति जो नवमांश में बनते हैं वो मंगल राहु के साथ बैठे हैं और वो भी शत्रु के साथ और शत्रु की राशि में, तो भाग्य का व्यय हो रहा है। इन चीजों को समझिए। आपकी कुंडली जो है वो तुला लग्न की है, लेकिन शुक्र जो है आपकी कुंडली में यहां बैठे हैं बुध के साथ। और शुक्र की स्थिति अगर मैं समझता हूं तो आपकी कुंडली के लिए वो मूल नक्षत्र में बैठे हैं जो कि केतु का नक्षत्र है, शत्रु की राशि में बैठे हैं, क्योंकि यहां पे अगर गुरु की राशि बनेगी और लग्नेश का गुरु की राशि में जाना, ये शत्रुग्रही हो जाते हैं। और अवस्था के हिसाब से तो उनका अंश जो है वो आठ अंश का है, यानी कि कुमार अवस्था के हैं, तो फल तो देना चाहिए, लेकिन वो नहीं दे रहे हैं। कारण क्योंकि एक तरफ तो सूर्य इधर और दूसरे तरफ शनि राहु, तो लग्नेश जो है वो पाप कर्तरी दोष में फंस रहे हैं। ये सटीक और निम्न परिणाम होता है और बिल्कुल छोटा कर देता है, परिणाम को आगे बढ़ने ही नहीं देता है। तो एक के बाद एक जो निगेटिव चीजें आ रही हैं वो थोड़े से परेशानी के कारण बन रही हैं। आप एक काम करिए, सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि शनि की mahadasha आने वाली है 2022 में, बुध की mahadasha, और बुध आपकी कुंडली के bhagyesh होते हैं और ये यहां से अधिपति होकर के जाकर के janmkundali में गुरु की राशि में बैठ करके janmkundali में वापस भाग्य भाव को देख रहे हैं। नवमांश में भी अगर देखता हूं तो बुध जो बैठे हैं वो सूर्य की राशि में बैठे हैं, लेकिन केतु के साथ है। अष्टम भाव के बुध अच्छे माने जाते हैं, फिर भी मैं समझता हूं कि षडबल में वो अच्छे दिख रहे हैं, षडबल में गुरु भी अच्छे बन रहे हैं, शनि भी अच्छे बन रहे हैं, लेकिन फिर भी ग्रह थोड़ा प्रभावित है। तो आपको एक काम जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है, शनि आपकी कुंडली के पंचम भाव के अधिपति, हनुमान चालीसा का प्रतिदिन पाठ करिए, हनुमान जी के सामने लाल रंग के पुष्प का अर्पण करिए और साथ ही साथ तिल तेल का दिया जलाइए प्रत्येक दिन शाम में, और अपने जो कुल देवता हैं उनका नाम लिया करिए, जो आपके पूर्वज हैं उनके नाम पे तिल तेल का दिया जलाइए, ये काम कर जाएगा। आगे अब अगली कुंडली की तरफ बढ़ते हैं। वेंकटेश। अगली कुंडली है प्रिय दर्शकों नारायण वेंकटेश की। इन्होंने पूछा है, यह है हुबली से, 14 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे, तेरह बज के पांच मिनट। पूछा है अभी नौकरी चली गई है, क्या करूं। सबसे पहले बता दूं, आप अपने मन को पढ़िए।
सामने से परिस्थिति आती है तो हमारा मन कितना अपोज करता है उसको और कितना हम मजबूत होते हैं। तो आपकी कुंडली में कृष्ण पक्ष के सप्तमी तिथि का चंद्रमा, यानी कि वो पचास फीसदी तक परेशानी से उबरने वाला है और पचास फीसदी ही अटकने वाला है। यानी कि स्थितियां आपके सिर्रे से जब बाहर जाती हैं तो आपका मन स्थिर भी रहता है और परेशान भी होता है, ये बात तो तय है। दूसरी बात है कि सबसे पहले विचार कर देते हैं कि अभी समय कैसा चल रहा है कि जिसने आपको परेशान किया, तो राहु की mahadasha, और राहु वो भी एंड में है। 2020 के बारहवें महीने तक राहु की mahadasha रहने वाली है। एंड के राहु अच्छा भी देते हैं और बुरा भी देते हैं। अब राहु की स्थिति की जिस ग्रह की mahadasha में है उसकी स्थिति क्या है, तो वो नीच का बैठा है और साथ ही साथ वो बाल अवस्था का है, इस वजह से वो परेशान कर रहा है। कारण ये है। दूसरी बात कि आपकी कुंडली बनती कैसी है, तो मंगल को समझिए। मंगल यहाँ के अधिपति बने, मेष लग्न की कुंडली बनी और उनकी दूसरी राशि जन्म कुंडली के अष्टम भाव में बनी, तो ये अष्टमेश भी हैं, तो थोड़ा परेशान तो करेंगे। और यहाँ के अधिपति होकर के जाकर के पराक्रम भाव में बैठे हैं बुध की राशि में, और बुध उनको देख रहे हैं। एक शुभ ग्रह की दृष्टि लग्न के और लग्नेश के ऊपर पड़ी, ये बहुत बड़ी और बहुत अच्छी बात है। अब बात करते हैं कि जिस ग्रह की दृष्टि पड़ रही है वो कौन है, तो वो आपकी कुंडली का एक तरीके से समझते हैं तो वो रोगेश है, छठे भाव का अधिपति भाग्य में बैठा और वो अस्त है, तो अस्त होने से उसको बल तो मिलेगा। सूर्य से बुध अस्त होते हैं तो वो अपने प्रभाव को ज्यादा वृद्धि देने वाले हो जाते हैं, लेकिन रोगेश की दृष्टि जब लग्नेश पे पड़ेगी तो कहीं ना कहीं व्यक्तित्व में रोग पैदा कर देगी और काम छोड़ने, काम पकड़ने, कई बार काम का दबाव और कई बार वर्क, वर्क प्लेस पे जहां पे आप काम करते हैं वहां पे राजनीति का व्यक्ति शिकार हो जाता है। तो ये बात है। आने वाला वक्त कैसा रहेगा इस पे विचार करते हैं। तो आपकी कुंडली के 2020 के बारहवें महीने में गुरु में गुरु आएंगे। अब विचार करिए गुरु कहाँ के अधिपति, तो बारहवें भाव के अधिपति। उनकी दूसरी राशि कहाँ बनी, जन्म कुंडली के भाग्य भाव में। तो bhagyesh और व्ययेश ये दोनों जन्म कुंडली में, आपकी कुंडली में गुरु जो हैं वो कहाँ बैठे, बुध के साथ परिवर्तन में हैं। बुध की राशि में गुरु बैठे हैं रोग भाव में, यानी कि भाग्य भाव के अधिपति को कहाँ बैठना पड़ा, रोग की राशि में चंद्रमा के साथ। तो चंद्रमा के साथ बैठे हैं तो रोग भाव में बैठे हैं, बुध के साथ परिवर्तन कर रहे हैं, bhagyesh के साथ परिवर्तन होना और रोगेश का, ये दोनों ग्रहों का परिवर्तन होना कहीं ना कहीं अच्छा तो है, लेकिन फिर भी परेशानी का कारण ही बनेगा, क्योंकि वो अच्छे भाव नहीं बन रहे हैं। एक तो ये त्रिक भाव है और ऊपर से वो ग्रह जो परिवर्तन कर रहे हैं ये दोनों एक दूसरे के शत्रु भी होते हैं। फिर भी मैं समझता हूं कि गुरु जब आएंगे तो कुछ दिनों के बाद वो लाभ देना शुरू करेंगे। गुरु चंद्रमा एक साथ बैठे हैं, आपकी कुंडली के लिए चंद्रमा जो बनते हैं वो सुख भाव के अधिपति होते हैं, तो सुखेश के साथ चंद्रमा का, गुरु का संबंध बनना यानी कि अच्छी बात है ये। और गुरु वैसे भी आपकी कुंडली के भाग्य भाव के अधिपति, तो bhagyesh का संबंध सुख के अधिपति के साथ हो रहा है। भाग्य का संबंध यहां 9 नंबर लिखा और यहां पे क्या लिखेगा, 4 नंबर। तो इन दोनों का संबंध मतलब भाग्य और सुख का संबंध रोग में बन रहा है, तो शुरुआत में थोड़ा परेशान होना पड़ेगा, बाद में धीरे धीरे चीजें अनुकूल हो जाएंगी। मैं समझता हूं कि 2023 में कुछ अच्छी स्थितियां आपको देखने को मिलेंगी।
क्योंकि उस समय लाभेश रहेंगे और वहां पे शुक्र बैठे हैं और शनि लाभेश होकर के यहाँ के अधिपति होकर के आपकी कुंडली में यहाँ बैठ रहे हैं और वो ठीक होंगे। सस महापुरुष योग का निर्माण भी हो रहा है आपकी कुंडली में। दशम भाव में सूर्य बैठे हैं लेकिन वो शत्रुग्रही हो रहे हैं, इस वजह से थोड़े से परेशानी के लिए। हालांकि ये भाव जो है आपकी कुंडली में वो शुभ कर्तरी में है, एक तरफ शुक्र बैठे हैं, एक तरफ बुध बैठे हैं और यहीं पे शुक्र, सूर्य बैठे हैं दसम भाव में, तो ये ठीक है। ये स्थितियां तो 23 तक आपको इंतजार कर लेना चाहिए। मुझे लगता है कि 20 तो खत्म ही हो गया है वैसे भी हम भारतीय और समस्त विश्व का। तो उसके बाद राहु में मंगल वैसे भी थोड़े अमंगल करने वाले होते हैं, तो उसके बाद जब स्थितियां आएंगी तो 2020 के 12वें महीने के बाद गुरु में गुरु आएंगे, रोगेश के साथ उनका परिवर्तन बन रहा है, तो थोड़ा सा वो अच्छा भी फल कर सकते हैं। ऐसे मैं समझता हूं कि किसी न किसी दिन आपको प्रत्येक दिन मंदिर में जाना चाहिए, प्रत्येक दिन किसी मंदिर का दर्शन करिए, खास करके दुर्गा जी के मंदिर का, ये बनता है। ऊपर से हनुमानाष्टक का पाठ प्रत्येक दिन किया करिए, हनुमान चालीसा तो कम से कम आपको करना ही चाहिए, और भगवान सूर्य को अर्घ दिया करिए। दसम भाव में बैठे सूर्य अच्छा फल करते हैं, ये याद रखिएगा। अगली कुंडली नियमित दर्शक हैं साक्षी श्री, इन्होंने पूछा है आगे का जीवन कैसा रहेगा। न्यू दिल्ली की है ये, 15 अगस्त उन्नीस सौ बानवे सुबह 7 बजे इनका जन्म जन्म का समय है। आपने पूछा है, आपकी कुंडली पहले बता दूं तो सिंह लग्न की कुंडली बनती है और यहाँ पे सूर्य की राशि का बनना, यहीं पे गुरु बैठे हैं शुक्र के साथ, तो ये थोड़े से मनमुटाव वाली स्थिति को देते हैं। हालांकि गुरु और चंद्रमा का संबंध बड़ा अच्छा है। और ऊपर से बात करता हूं तो अभी आपकी कुंडली में mahadasha जो है वो शनि की चल रही है और शनि में शुक्र चल रहे हैं, तो शनि में शुक्र की जो स्थिति है वो छठे आठवें की बन रही है, क्योंकि यहाँ पे शुक्र बैठे हैं और शनि यहाँ बैठे हैं। सप्तम भाव के अधिपति होकर के रोग भाव में जा रहे हैं। पति पत्नी का संबंध बनाने में आप निकट और आगे रहिए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सप्तम भाव के अधिपति का छठे में जाना, हालांकि एक बात जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आपकी कुंडली में चंद्रमा यहाँ बैठे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। हालांकि वो बैठे हैं शत्रुग्रही होकर के, लेकिन फिर भी मैं विचार करता हूं कि तात्कालिक मित्रता में वो मित्रता में है, इस वजह से चंद्रमा आपको सकुशल और श्रेष्ठ फल देने वाले हैं, क्योंकि गुरु और चंद्रमा का संबंध जो है वो बड़ा अच्छा है। लग्न में ही शुक्र हैं और सप्तम में ही चंद्रमा और गुरु, तो ये व्यक्ति के सुंदर व्यक्तित्व और सुंदर शरीर के निर्माता हो जाते हैं। लग्न में शुक्र, गुरु और चंद्रमा की दृष्टि। vivaah को लेकर के अगर बात करता हूं तो वैवाहिक जीवन तो मुझे नहीं लगता है कि कहीं से भी परेशान होने वाली है। स्वास्थ्य को लेकर के विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता है, और खास करके अगर बात करता हूं तो आप अपने ही स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखिएगा, बाकी तो कोई समस्या नहीं है। mahadasha भी आपकी कुंडली में शनि का चल रहा है, जो कि सप्तम भाव और छठे भाव के अधिपति होते हैं। हनुमान चालीसा का थोड़ा सा पाठ किया करिए। हनुमान जी का नित्य प्रतिदिन अपने पति और अपने बच्चों के साथ दर्शन करने जाया करिए, अगर vivaah हो गया है तो, अन्यथा अगर नहीं हुआ, हालांकि आपने कुछ लिखा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं कि आपने पूछा है घर होगा, तो मंगल की राशि बन रही है जन्म कुंडली में और वहां पे तृतीय एकादशवें के संबंध में शनि है, लाभ तो देना चाहिए, मंगल उसको देख भी रहे हैं, तो स्थितियां तो हैं आपकी कुंडली में। अगर बात करते हैं तो 2025 में भवन निर्माण का योग बन रहा है, अगर आप कुछ ऐसा प्रयास करना चाहती हैं तो बिल्कुल करिए। मैं एक बात आपसे कहता हूं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपका dampatya ठीक है, चंद्रमा बैठे हैं, उसको फ्लरिश कर रहे हैं, वो शुभ ग्रह भी बन रहे हैं और मंगल की चौथे भाव पे दृष्टि है और सप्तम भाव के अधिपति का छठे में जाना थोड़ा अच्छा नहीं होता है, लेकिन फिर भी उस पर शुभ ग्रहों की दृष्टियां इतनी ज़्यादा हैं और वो प्रभाव शुभ ग्रहों का इतना है उस भाव पे कि उसको वो कमज़ोर नहीं होने देंगे। स्थितियां अच्छी हैं। अब आगे अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब अगली कुंडली की तरफ आगे बढ़ते हैं। नाम है इनका विकास सिंह, 29 जुलाई उन्नीस सौ सतासी, एक बज के सत्रह मिनट, जमशेदपुर, झारखंड। श्रीमान ने पूछा है मुझे कौन सा रत्न पहनना चाहिए। आपकी कुंडली में अगर देखता हूं तो वृषभ लग्न की कुंडली के लिए शनि सर्वाधिक कारक, जहां नवम और दशम भाव के अधिपति होते हैं, ये जाकर के जन्म कुंडली में अति शत्रु की राशि में बैठे हैं और वहां से वो जन्म कुंडली के लग्न को देख रहे हैं। षडबल में सर्वाधिक बली और नवमांश में भी वो अपने ही राशि के हो रहे हैं। दशमांश में भी देखता हूं तो वो भाग्य भाव में अपने ही राशि के हो रहे हैं, लेकिन राहु के साथ हैं। इस आधार पर अगर मैं समझता हूं कि आप काम क्या कर रहे हैं, पहले तो आपने लिखा नहीं है, ऊपर से अगर आप सिर्फ बात करें तो रत्न के आधार पर तो दो तीन बात बताता हूं। तो सबसे पहले तो आपको शनि का एक रत्न धारण कर लेना चाहिए, नीली, और उसको धारण करने से पहले मैं समझता हूं कि आप अगले 108 दिन तक पहले हनुमान चालीसा का प्रतिदिन तीन बार पाठ करिए, उसके बाद धारण करिएगा। दूसरी बात है कि चंद्रमा आपकी कुंडली में यहाँ बैठे हैं, ये ठीक है। माँ और सूर्य माता भाव के अधिपति बनते हैं सूर्य, वो जाकर के जन्म कुंडली में पीछे जा रहे हैं और सूर्य और चंद्रमा दोनों ने क्रमशः स्थान परिवर्तन किया है। मंगल, शुक्र और सूर्य तीनों एक साथ बैठे हैं और आपकी कुंडली में अस्त ग्रहों की संख्या, मंगल अस्त हैं और साथ ही साथ शुक्र भी अस्त हैं। पौरुषत्व का क्षय मत करिएगा, नहीं तो नुकसान हो जाएगा। और दूसरी बात है, मंगल और शनि जन्म कुंडली के यहाँ बैठे हैं नौमांस में, अष्टम भाव परेशान हो रहा है और वो परेशान कर रहा है, इस वजह से हनुमान जी की पूजा जरूरी है। तो अगर नीली धारण करना होगा तो एक बात याद रखिए श्रीमान, अगले 108 दिन तक संकल्प पूर्वक तीन बार प्रत्येक दिन हनुमान चालीसा का पाठ ब्रह्मचर्य व्रत का पालन के आधार पर करिए और उसके बाद नीली धारण करिए। कुछ इसी तरह से आज के कार्यक्रम का समापन करता हूं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए नमस्कार।